jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
सीएम Hemant के माइंस लीज आवंटन मामले में सुनवाई टली। Jharkhand हाईकोर्ट में सीएम हेमंत सोरेन के माइंस लीज आवंटन मामले में दायर जनहित याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई टल गई है। बता दें, chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ के नहीं बैठने के कारण सुनवाई टल गई। हालांकि सीएम हेमंत सोरेन की ओर से अदालत में जवाब दाखिल किया गया है। आपको बता दें कि पिछले सुनवाई के दौरान अदालत ने सीएम Hemant को नोटिस जारी किया था। इसके आलोक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से अदालत में आज जवाब दाखिल किया गया है। Jharkhand हाईकोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ के नहीं बैठने के कारण CM Hemant Soren mines lease आवंटन मामले में आज सुनवाई नहीं हो सकी है। Jharkhand में बारिश। Jharkhand में साइक्लोनिक सर्कुलेशन और टर्फ लाइन सिस्टम के प्रभाव से गुरुवार को भी कुछ इलाकों में बहुत हल्के से हल्की बारिश हुई है। बता दें, बंगाल की खाड़ी से नम हवा का बहाव होने से राजधानी Ranchi समेत राज्य के कई अन्य इलाके में आसमान में आंशिक बादल छाए रहे। कुछ जगहों पर मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ सतही स्तर पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा का बहाव होता रहा। इसमें आमजन को उमस भरी गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। आईएएस पूजा सिंघल के घर पर ईडी की छापेमारी। प्रवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई की है। जानकारी के अनुसार ईडी की टीम Jharkhand सहित 18 जगह पर छापेमारी कर रही है। ईडी की इस कार्रवाई से खलबली मच गई है। बता दें, Ranchi में Jharkhand खान एवं भूविज्ञान विभाग की सचिव पूजा सिंघल के ठिकानों पर ईडी ने छापेमारी की। बताया जा रहा है कि शुक्रवार सुबह ईडी की टीम ने Jharkhand, बिहार, राजस्थान, हरियाणा और एनसीआर के 18 जगहों पर एक साथ छापेमारी शुरू की है। Jharkhand की बात करें तो राजधानी Ranchi के पल्स हॉस्पिटल ईडी की टीम पहुंची है। हॉस्पिटल के अंदर केवल स्टाफ को ही एंट्री दी जा रही है। कोरोना के नए वेरिएंट की जांच के लिए दूसरे राज्यों का सहारा। देश में कोरोना के नए वेरिएंट एक्सई का तेजी से फैलाव होने के बीच राज्य में अभी जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन लगाने की प्रक्रिया ही चल रही है। रिम्स में तैयार हो रहे लैब का कार्य पूरा नहीं हो पाया है, क्योंकि लैब में एयर कंडीशनर लगाने और आंतरिक सज्जा का कार्य चल रहा है। मशीन के कंज्यूमेबल आइटम खरीदने के लिए निविदा निकाली गई है, जिसकी प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में कोरोना के नए वेरिएंट की जांच के लिए अभी भी कोलकाता और उड़ीसा के लैब पर निर्भर रहना होगा। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन के संचालन पर चुप्पी साधे हुए हैं।
Jharkhand में विधानसभा प्रत्याशी बनना चाहते हैं मुखिया। Jharkhand पंचायत चुनाव में खासकर गढ़वा जिले में मुखिया का पद अन्य सभी पदों पर भारी पड़ रहा है। बता दें, मुखिया से ऊंचे पदों पर रह चुके लोग भी इस पद के लिए नामांकन कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि पावर व पैसा को देखते हुए लोगों का रुझान मुखिया पद की ओर बढ़ रहा है। गढ़वा विधानसभा का चुनाव लड़ चुकी एवं पाँच साल जिला परिषद सदस्य रह चुकी कंचन केसरी ने इस बार शहर से सटी छतरपुर पंचायत से मुखिया का चुनाव लड़ने के लिए नामांकन किया है। इसी तरह निवर्तमान गढ़वा प्रखंड प्रमुख तेतरी देवी ने भी शहर से सटी नवादा पंचायत से मुखिया का चुनाव लड़ने के लिए नामांकन किया है। गुमला में जंगल की कटाई रोकने पर पीट पीट कर हत्या। गुमला जिले के भरनो स्थित राय केरा जंगल के पास वन वाचर की ग्रामीणों ने हत्या कर दी। वनरक्षी एवं नौ वर्षीय बेटे ने भागकर जान बचाई है। रायकेरा बांधटोली निवासी शमीम अंसारी बयालीस वर्षीय की हत्या इसी गांव के ग्रामीणों ने लाठी डंडे से पीट कर कर दी। यह घटना शुक्रवार सुबह नौ से दस बजे की है। मृतक वन विभाग में वन वाचर और वन समिति का सदस्य था। वह जंगल की कटाई पर रोक लगाता था। इस दौरान वनरक्षी और मृतक के पुत्र ने किसी तरह वहां से भागकर जान बचाई है। गुमला में 20 और चतरा में एक चिकन पॉक्स की पुष्टि। राज्य के दो जिला चतरा और गुमला में कुल 21 लोगों को चिकन पॉक्स होने की पुष्टि हो गई है। रिम्स माइक्रोबायोलॉजी विभाग के वायरोलॉजी लैब ने इसकी पुष्टि की है। चतरा के इटखोरी और गुमला जिला के भरनो इलाके के पीड़ितों की सैंपल जांच में चिकन पॉक्स होने का प्रमाण मिला है। बता दें, माइक्रोबायोलॉजी विभाग द्वारा चिकन पॉक्स के फैलाव की जानकारी Indian Council of Medical Research और स्वास्थ्य विभाग को दे दी गई है। माइक्रोबायोलॉजी लैब की जांच में गुमला के 26 पीड़ितों में से 20 और चतरा के 5 पीड़ितों में से एक की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। रजरप्पा छिन्नमस्तिका मंदिर में उमड़ी भीड़। छिन्नमस्तिका मंदिर परिसर में एक ओर जहां शहनाई की धुन गूंज रही है तो वहीं दूसरी ओर मुंडनशाला में बच्चों की किलकारियां भी गूंज रही है। दरअसल शुक्रवार को विवाह और जनेऊ तथा मुंडन का तीन संयोग एक साथ होने के कारण छिन्नमस्तिका मंदिर में एक लाख से भी अधिक श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। वैशाख मास की शुक्ल पक्ष पर पंचमी तिथि के शुभ मुहूर्त के कारण सुबह से ही श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ने लगी थी। मनरेगा में बिना रॉयल्टी काटे 150 करोड़ का भुगतान। हजारीबाग जिले में चौदहवें वित्त की राशि और मनरेगा के तहत किए गए विकास में 20 करोड़ रुपए रॉयल्टी चोरी की गई है। यह गड़बड़झाला बीडीओ और पंचायत सेवक की मदद से किया गया है। मामला खनन विभाग के जांच के बाद पकड़ में आया है, जहां 2015 से 2021 तक किए गए विकास कार्यों में बिना रॉयल्टी काटे पैसे के भुगतान वेंडर को कर दिया गया। मामला संज्ञान में आने के बाद से खनन विभाग रेस हो गई है। जिले के सभी बीडीओ को पत्र भेजकर राशि वसूली करने व सभी योजनाओं की पूर्ण जानकारी मांगी है।
स्पेशल 26 के तर्ज पर ट्रेन में यात्रियों से लूट। जम्मू तवी एक्सप्रेस में सफर कर रहे तीन यात्रियों से बीस हजार रुपये एवं मोबाइल लूटने का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार गुमला निवासी करमपाल महली, गोविंद उरांव एवं छोटू उरांव जो तीनों गुमला जिला के रहने वाले हैं, वह हिमाचल प्रदेश में मजदूरी का काम करते हैं। तीनों अपने घर जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन से जा रहे थे। जाने के क्रम में टोरी स्टेशन से तीन अपराधी जो पलामू निवासी हैं, उन्होंने कहा कि आप लोग वैक्सीन लिए हैं, अगर नहीं लिए हैं तो मुरी स्टेशन पर उतर कर हमारे साथ अस्पताल चलिए, वहां पर वैक्सीन आप लोगों को दिलवा देंगे। यह कहकर मुरी स्टेशन ट्रेन पहुंचते ही उन्होंने तीनों यात्रियों को उतार कर टेम्पो में बैठाकर सिली ओवर ब्रिज ले गए, जहां ब्रिज के समीप उन लोगों को उतार कर मोबाइल एवं बीस हजार रुपये की लूट कर भाग गए। दल बदल मामला में बाबूलाल के खिलाफ सुनवाई आज। बीजेपी विधायक और नेता प्रतिपक्ष बाबूलाल मरांडी के खिलाफ दल बदल के मामले में सुनवाई स्पीकर के न्यायाधिकरण में छह और नौ मई को होगी। छह मई को बाबूलाल मरांडी के खिलाफ विधायक भूषण तिर्की और पूर्व विधायक राजकुमार यादव की शिकायत पर सुनवाई होगी। विधायक दीपिका पांडे सिंह की शिकायत पर दर्ज मामले में सुनवाई नौ मई को निर्धारित की गई है। बाबूलाल मरांडी के खिलाफ संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत दर्ज मामलों में अब तक लगभग छः सात बार सुनवाई हो चुकी है। आरआरबी परीक्षा के लिए सात मई से तीन स्पेशल ट्रेन। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से आयोजित non technical popular category NTPC परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों के लिए रेलवे ने सात मई को धनबाद से तीन और गोमो होकर एक परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। नौ और दस मई को एक साथ देश के अलग अलग सेंटरों पर एनटीपीसी की परीक्षा आहूत है। बता दें, धनबाद से विजयवाड़ा, नागपुर और उड़ीसा के ब्रह्मपुर के लिए ट्रेन चलेगी, जबकि गया से भुवनेश्वर के बीच चलने वाली परीक्षा स्पेशल ट्रेन को गोमो होकर चलाया जा रहा है। धन्यवाद।